अब शुरू होने जा रहा है देश का सबसे बड़ा मुकदमा आप की अदालत रजत शर्मा के साथ।
नमस्कार, thank you. आप की अदालत में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप की अदालत में आज हम मुकदमा चलाएंगे एक ऐसी शख्सियत पर जिन्होंने पिछले 50 साल से देश की राजनीति का हर रंग देखा है। देश के सबसे अनुभवी, सबसे सीनियर नेताओं में से एक, एक ऐसे नेता जिन्होंने न जाने कितनों को कुर्सी पर बिठाया, न जाने कितनों को कुर्सी से उतारा। प्लीज welcome देश के सबसे सीनियर नेताओं में से एक गुलाम नबी आजाद। और आप की अदालत में आज़ाद साहब के लिए जज का चुनाव करना मुश्किल था, इतना लंबा अनुभव, 50 साल का पॉलिटिकल करियर। मैं आमंत्रित कर रहा हूं राजनीति के एक अनुभवी नेता, फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर, आज के जज दिनेश त्रिवेदी को। और इससे पहले कि आप की अदालत में इल्जामात, सवालात का सिलसिला शुरू करें, आज के जज दिनेश त्रिवेदी के इजाज़त चाहेंगे आज की कार्रवाई शुरू करने के लिए।
इजाज़त है।
और इससे पहले कि आज़ाद साहब पर आप पर इल्ज़ाम लगे, एक नज़र डालेंगे गुलाम नबी आज़ाद के पॉलिटिकल करियर पर।
गुलाम नबी आजाद देश के सबसे सीनियर पॉलिटिकल लीडर्स में से एक हैं। गुलाम नबी आजाद ने 50 साल पहले कांग्रेस ज्वाइन की थी। कश्मीर में कांग्रेस के ब्लॉक लेवल सेक्रेटरी के रूप में काम शुरू करने वाले गुलाम नबी आजाद कांग्रेस में कई स्टेट लेवल पोजीशंस पर रहे। नेशनल लेवल पर इनकी पहचान बनी जब ये यूथ कांग्रेस के नेशनल प्रेसिडेंट बने। गुलाम नबी आजाद ने कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी की पोजीशन पर सबसे ज्यादा साल तक काम करने का रिकॉर्ड बनाया। करीब 35 साल तक Ghulam Nabi Azad Congress parliamentary board और वर्किंग कमेटी के मेंबर रहे। ये वो वक्त था जब ज्यादातर टाइम केंद्र में कांग्रेस की सरकार थी। गुलाम नबी आजाद 1982 से 2014 तक कांग्रेस की जो भी सरकार बनी उसमें मिनिस्टर रहे।
Ghulam Nabi Azad उन गिने चुने नेताओं में से हैं जिन्हें पार्टी के चार चार प्रधानमंत्रियों इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, नरसिम्हा राव और मनमोहन सिंह की सरकारों में मंत्री बनाया गया। Ghulam Nabi Azad 2005 से 2008 के दौरान जम्मू कश्मीर के चीफ मिनिस्टर रहे। इन्होंने सात साल राज्यसभा में विरोधी दल के नेता की ज़िम्मेदारी भी संभाली। फिर अगस्त 2022 में Ghulam Nabi Azad ने Congress पार्टी से इस्तीफा देकर सबको चौंका दिया। डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव आज़ाद पार्टी के अध्यक्ष Ghulam Nabi Azad आजकल चर्चा में हैं अपनी ऑटोबायोग्राफी आज़ाद को लेकर। संजय गांधी से लेकर इंदिरा गांधी, राजीव गांधी और सोनिया गांधी के करीबी रहे Ghulam Nabi Azad Aap Ki Adalat में अपनी पैरवी खुद करेंगे।
आइए शुरू करते हैं आज का यह खास मुकदमा Ghulam Nabi Azad पर। आपकी अदालत में पहला इल्जाम।
Aap Ki Adalat में देश के सबसे सीनियर लीडर्स में से एक Ghulam Nabi Azad पर इल्ज़ाम है कि ये बेवफा निकले।
आज़ाद साहब, जब से आपकी किताब आई है, Congress के आपके पुरानी साथी कह रहे हैं कि किस्सा ये क्या हो गया, ए दोस्तों बेवफा हो गया। कोई कह रहा है वफा जिनसे की बेवफा हो गए। और Congress पार्टी के ऑफिशियल प्रवक्ता ने आपके लिए एक शेर अर्ज किया है, गम इस बात का नहीं कि ये बेवफा हो गया, अफसोस इस बात का है क्या था क्या हो गया।
जो कहते हैं कि क्या से क्या हो गया, वही तो जिम्मेदार हैं इस चीज़ के लिए, क्या से क्या हो गया। और मैं बेवफा नहीं हूँ बल्कि बावफा हूँ। बेवफा तो वो हैं कि जिनको सब कुछ नज़र भी आ रहा है, लेकिन फिर भी वो हिम्मत नहीं है लीडरशिप को कहने कि सब कुछ बर्बाद हो चुका। वो बेवफा है जो अपने लीडर को धोखा दे, अपनी पार्टी को धोखा दें और उनको ये कहें, ये न कहने की ज़रूरत हो और हिम्मत हो कि पार्टी तबाह बर्बाद हो गई है। ये पार्टी जो हिंदुस्तान की चौंतीस पैंतीस स्टेटों में राज करती थी, पार्लियामेंट में एक वक्त 414 सीटें ली, वो दो इलेक्शनों में 50-55 सीटें नहीं ले सकती हैं और लीडर अपोजिशन नहीं बना सकती हैं। वो बेवफा हैं, वो धोखा दे रहे हैं अपनी पार्टी को, सब कुछ जान के भी लीडर को कहते नहीं कहते हैं, हिम्मत नहीं है कि तुम गलत कर रहे हो।
उनको आज़ाद साहब आपसे इस बात की शिकायत नहीं है कि आप Congress से अलग हो गए। उनका कहना यह है कि तुम राहुल को न चाहो तो कोई बात नहीं, मोदी को चाहोगे तो मुश्किल होगी।
न हम मोदी जी को चाहते हैं और न हम राहुल जी को न चाहते हैं। सवाल गर्लफ्रेंड का नहीं है, बॉयफ्रेंड का नहीं है, सवाल हिंदुस्तान की राजनीति का है कि कौन सा कैप्टन इसको डुबाने की कोशिश कर रहा है और कौन सा कैप्टन इसको किनारे पर पहुंचाने की कोशिश कर रही है। वहां मैं उसका धर्म नहीं देखूंगा, उसकी शक्ल नहीं देखूंगा, उसका काम देखूंगा। इंदिरा गांधी थी, हाँ चलाते थे, राजीव गांधी थे, चलाते थे, नेहरू थे, चलाते थे, अपने देश को भी चलाते थे, दुनिया को भी चलाते थे। मिसेस गांधी को तो प्राइम मिनिस्टर बनने का मौका नहीं मिला, लेकिन पीछे से वो भी चलाती थी। लेकिन आज क्या बात कि पार्टी नहीं चलती। सिर्फ गाली देने से इंसान लीडर नहीं बनता। गाली देना भी राजनीति में सोफिस्टिकेटेड गाली चलती है, लेकिन स्ट्रीट लैंग्वेज नहीं चलती है। और वो भी कभी हुआ, 24 घंटे नींद से उठ के आप किसी को गाली दोगे, सोने से पहले फिर गाली दोगे, इससे ना देश बनेगी, ना दुनिया बनेगी, ना कोई पावर में आ सकता।
आप कह रहे हैं कि राहुल जी शिप को डुबा रहे हैं और मोदी जी चला रहे हैं।
इस वक्त वही हो रहा ना। अब कैप्टन बनने के लिए अगर मोदी साहब 24/7 काम करते हैं तो उनको 24 मिनट्स भी तो काम करना पड़ेगा ना। 24 मिनट्स भी काम नहीं करोगे तो आप कैसे प्रधानमंत्री बनोगे? मेरी पूरी सहानुभूति राहुल गांधी के साथ, मैंने उनके बाप के साथ भी मंत्री रहा हूं और पार्टी में भी रहा उनके बाप के साथ। मैं उनकी दादी के साथ भी 32 साल की उम्र में मंत्री बना। उससे पहले यूथ Congress में 28-29 साल की उम्र में मैंने इंदिरा गांधी के साथ काम किया। वो 24 घंटे काम, 20 घंटे काम करती थी। राजीव गांधी 20 घंटे काम करते थे। ये 20 मिनट क्यों नहीं करते? तो उन्होंने 20-20 घंटे किया तो प्रधानमंत्री बने। ये 20 मिनट में ही बनना, काम करके ही प्रधानमंत्री बनना चाहते तो नहीं है पॉसिबल। हम, मैंने 20-20 घंटे काम किया। मैं आज भी अठारह सेवेंटी प्लस हूँ, मैं 18 घंटे आज भी काम करता हूँ। नई पार्टी बनाई है, मैं 2 बजे तक बैठता हूँ, लोगों से मिलता हूँ, सुबह फिर 6 बजे शुरू कर देता हूँ।
जब आप ऐसी बातें कहते हैं ना, वो कहते हैं कि इनकी पार्टी का नाम आज़ाद है, ये सिर्फ नाम के आज़ाद हैं, किताब का नाम आज़ाद रख लिया लेकिन मोदी को गुलाम हो गए हैं।
मैं गुलाम किसी का नहीं हूँ। ये सोचना ही गुलाम, ये सोचना ही कि किसी अच्छे को अच्छा कहना और बुरे को बुरा कहना, यही गुरूर की और गुलामी की निशानी।
उनका कहना है कि ये जो किताब है ये आज़ाद साहब ने नहीं लिखी, ये मोदी जी ने लिखी है और ये किताब लिखी गई है कांग्रेस को डिमोलिश करने के लिए, उनका कांग्रेस मुक्त भारत बनाने का सपना पूरा करने के लिए।
दो चीज़ें, एक तो बड़ी खुशी की बात अगर मोदी ने लिखी है तो कांग्रेस की तारीफ कर रहा है, <laughs> फ्रीडम फाइटर्स की तारीफ कर रहा है, नेहरू की तारीफ कर रहा है, इंदिरा गांधी की तारीफ कर रहा है, उस बुक में राजीव गांधी की तारीफ कर रहा है, सोनिया गांधी की तारीफ कर रहा है। बहुत अच्छी बात है अगर मोदी ऐसा सोचते हैं और उनने लिखी है, तब तो उनको बहुत खुश होना चाहिए। फिर उनको गिला है कि मोदी ने उनकी तारीफ क्यों नहीं की, उनको तो अब खुश होना चाहिए, उनके नाना दा, दादी और बाप की तारीफ करता है। दूसरी बात, वो अपने कार्य से और न काम करने से वो मोदी जी को स्ट्रांग कर रहे हैं कि मैं कर रहा हूं। मैं तो मोदी जी को कमजोर करने के लिए कहता था कि कांग्रेस में परिवर्तन लाओ, ब्लॉक लेवल पे इलेक्शन करो, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे इलेक्शन करो, स्टेट लेवल पे इलेक्शन करो, वर्किंग कमेटी पे इलेक्शन करो। यहां तो 26 साल से इलेक्शन ही नहीं हुए।
अभी तो हुआ, मल्लिकार्जुन खड़गे इतने सीनियर लीडर कांग्रेस के अध्यक्ष बन गए,
नेशनल प्रेसिडेंट के इलेक्शन से पहले ब्लॉक का इलेक्शन होना चाहिए, डिस्ट्रिक्ट का इलेक्शन होना चाहिए, स्टेट का इलेक्शन होना चाहिए, और वो लोग चुनेंगे। ब्लॉक का तो इलेक्शन किया नहीं, डिस्ट्रिक्ट का इलेक्शन नहीं किया, सीधे नेशनल प्रेसिडेंट का किया और वोटर लिस्ट के बगैर ही किया। कुछ को तो वोटर लिस्ट इलेक्शन होने खत्म होने तक नहीं देते और कोई वोटर लिस्ट उस दिन फोन पे बताते हुए ये वोटर है, कुछ भी नहीं हुआ।
लेकिन कुछ तो हुआ, खड़गे जी अध्यक्ष बने,
ये अगे फिर आंख ना, पार्टी किससे, पार्टी तो वो चलाते नहीं है।
पार्टी तो वो चलाएंगे ना।
अगर काश वो पार्टी चलाते तो बहुत अच्छा होता। वो भी पूछते हैं, मैं बेचारे कि हमारे अच्छे मित्र हैं तो मैं नहीं चाहता हूं कि वो उनका डाउनग्रेड करो। और जो सबसे इंपॉर्टेंट है, 26 साल से आप वर्किंग कमेटी, उसका इलेक्शन कब हुआ? 26 साल पहले 97 में, पिछली सेंचुरी में, कलकत्ता सीताराम केसरी, 26 साल से हुआ नहीं। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि इलेक्टेड वर्किंग कमेटी को प्रेसिडेंट हटा नहीं सकता, क्योंकि इलेक्टेड है। लेकिन इनको हर दूसरे दिन चेंज करना पड़ता है प्रेसिडेंट। इसने अगर कोई ज्यादा बोला इसको हटा दो, उसकी जगह दूसरा लाओ। इसने जरा लेटर, Ghulam Nabi Azad जैसे आदमी ने लेटर लिखा, उसको हटाओ तो दूसरा बनाओ। तो ये कहां की डेमोक्रेसी है? तो कांग्रेस बनेगी कहां? तो इलेक्शन वर्किंग कमेटी का भी नहीं हुआ। और दूसरी बात, दुनिया के लिए इस आपके चैनल के द्वारा करोड़ों लोग देखते हैं, विधानसभा की 70% टिकटें तुम गलत आदमियों को देते हो।
विधानसभा में भी, पार्लियामेंट में भी इलेक्शन टिकट बांटने वाली कमेटी जो है इसको चेंज करो, वो करो जो आज राजनीति में एक्टिव हैं, जो आज कहेगा कि तमिलनाडु में ये काम करता है, ये नहीं करता है, ये सक्रिय है, ये नहीं है। जो बंगाल में कहेगा कि ये सक्रिय नहीं है ये, लेकिन जो पंद्रह साल पहले खुद ही रिटायर हुआ राजनीति से और 26 साल पहले की बात करने वाला वो टिकट बसाएगा तो आपको 40 सीटें नहीं आएंगी तो क्या आएंगी? और फिर भी आप मोदी से मुकाबला करना चाहते हो। तो इसमें मैं Congress को धोखा दे रहे हैं कि वो धोखा दे रहे हैं? Congress को वो कमजोर कर रहे हैं कि मैं कमजोर कर रहा हूं? जो कहता ठीक करो तो ठीक करने वाला बेवफा हो गया, भगोड़ा हो गया, और जो अंदर बैठ के तुम का, Congress को खत्म खत्म कर रहे हो वो ठीक है।
अब देखिए आज़ाद, सब जानते हैं कि सब जानते हैं कि वर्किंग कमेटी का, इलेक्शन कमेटी का कोई मतलब नहीं है। ये सब राहुल जी तय कर देते हैं किसको टिकट देनी है, किसको लड़ाना है, किसको बनाना है।
हाँ, तो उसी से तो वो तबाही बर्बादी हो गई, उसी से तो चालीस सीटें पर पहुंच गए। अगर वर्किंग कमेटी अगर वर्किंग कमेटी डिसाइड करी, जो फील्ड में काम करते हैं वो अच्छे आपको नाम देंगे, लेकिन अगर एक आदमी दिल्ली बैठकर जिसको पता ही नहीं है वो टिकट देगा तो चालीस सीटें कभी बीस भी आ जाएंगी।
अब देखिए दिग्विजय सिंह तो आपकी उम्र के हैं, उतने ही अनुभवी हैं Congress के।
ठीक,
उन्होंने कहा कि Ghulam Nabi Azad Congress को डिमोलिश करना चाहते हैं, हमने तो उनकी नई पार्टी को ही डिमोलिश कर दिया।
अंदर बैठकर वो भी यही कहते हैं, लेकिन रीढ़ की हड्डी बड़ी कमजोर है उनकी, मेरी पूरी है। जब हमारे साथ बैठते हैं वो कहते हैं इस आदमी ने डुबो लिया, लेकिन इतने इतने गट्स इतने गट्स नहीं है हमारी तरह कि हम कह रहे हैं आप डुबो रहे। जब मेरे साथ एक घंटा बैठेंगे हाँ कि डुबो रहे हैं, हमको भी जाना चाहिए था, लेकिन हिम्मत भी तो होनी चाहिए।
वो तो भारत जोड़ो यात्रा में चल रहे थे उनके साथ,
आज चलने से क्या हुआ कि
चलने से जो छवि थी पप्पू की वो बदल के एक तपस्वी की हो गई।
मैं उस नाम पर नहीं जाता हूं क्योंकि बहुत अच्छी फैमिली के है, तो बड़ा बुरा लगता है कि जिस फैमिली के साथ हमारी इतनी एसोसिएशन हो उसकी निंदा करें। लेकिन हमने अंदर बैठकर जितना हमसे प्रयास हो सकता है वो किया, सुना नहीं।
सुना नहीं।
अब इसमें क्या है, या तो कोने में चुप करके बैठ जाओ या एसिडिटी हो जाए। एसिडिटी टेंशन से होती ना, हम जब ये कहते हैं ये हो सकता है लेकिन कोई आदमी करता नहीं है, या आपको सिंसियरली पार्टी चलानी है।
देखिए
मैं मुद्दे बताता हूं।
जी,
मुद्दा है मोदी चोर है, अडानी चोर, मुझे कोई तकलीफ नहीं, मुझे कोई रिश्तेदार नहीं।
लेकिन एक दफा कहोगे ना आप, दो दफा कहोगे, चार दफा, दस दफा, कि नौ साल कहोगे? नौ साल कौन इंसान इस देश में है जो एक ही मुद्दा कहेगा, उसके बगैर कुछ कहेगा नहीं? अरे हमारी करोड़ों लोग बेरोजगार हैं, पढ़े लिखे, इनके पास कोई जॉब नहीं है।
ये प्रॉब्लम है आज़ाद साहब, वो कहते हैं सारे मोदी चोर हैं, आप एक भी मोदी को चोर नहीं कहते।
वो वो कहें, मैंने कब कहा, लेकिन नौ साल तो नहीं कह सकते ना।
आप क्यों नहीं कहते?
इस देश में 130 करोड़ लोग रहते हैं, 130 करोड़ की 10,000 करोड़ समस्याएं हैं, तो आपको दो ही समस्याएं क्यों नजर आ रही? और वो आपकी समस्या है, वो अनएम्प्लॉयड यूथ की समस्या नहीं है, वो जिसकी आ, क्या कहते हैं महंगाई है, वो उनका समस्या नहीं है मोदी से।
तो ये बात आपने उनको कही सामने मुंह पर?
हम लोगों ने वर्किंग कमेटी में ये चीज पूछी कि आपका ये मुद्दा गलत है, और जो भी उनको कहेगा ये आपका मुद्दा गलत है, कहा तो मोदी के साथ हो, तो आप क्या ऐसे आदमी का क्या करोगे? आप किसी को सलाह दोगे और कहोगे नहीं आप मेरे दुश्मन से मिले हो, तो आप ठीक कैसे होगे?
तो आप मोदी जी आपके लिए पार्लियामेंट में रोएं, सिसकियां बन जाएं, बारह मिनट आपकी तारीफ करें, तो ये तो कहा ही जाएगा कि आप मोदी से मिले हुए हैं।
मैं दुआ करता हूं कि राहुल जी भी इस तरह का कोई काम करे कि इसके लिए मोदी जी रोएं।
पहले आपको लगता था मोदी जी क्रूड हैं, बीवी बच्चे नहीं हैं, किसी की परवाह नहीं करते, लेकिन फिर आपका थिंकिंग बदली।
देखो, मोदी जी को मैं नाइन्टीज से जानता, जब ये जनरल सेक्रेटरी थे पार्टी के, मैं भी general secretary, national general, Atal ji के ज़माने में, तब हमारा एनकाउंटर होता था। जैसे आज आपने बुलाया तो कभी वो सामने है, उनसे सवाल ये, बीजेपी वर्सेस Congress. फिर हम दोनों चीफ मिनिस्टर रहे, वो भी चीफ मिनिस्टर थे जम्मू, वो अपने स्टेट के, मैं अपने, तब संबंध रहे। लेकिन मैं इतने नज़दीक से नहीं जानता। फिर सात साल में लीडर पोजिशन रहा, वो सात साल प्रधानमंत्री, वो अभी भी प्रधानमंत्री, लेकिन ज़्यादा मिलना जुलना, लेकिन मीटिंग हर सेशन में दो तीन मीटिंगें होती थी, उनमें उनका लिसनर बड़े थे, सुनते बैठते हैं सबकी भाषा। लेकिन मैं सोचता था बड़ा क्रूड है कई चीज़ों में। सात साल मैंने इनके खिलाफ बहुत बोला एज लीडर ऑफ पोजिशन, आमने सामने, जैसे हम आमने सामने हैं, आमने सामने विरोध करना बड़ा मुश्किल होता है। तो एक घंटा मैं हर भाषण में इनके आमने सामने कहता था आपकी ये पॉलिसी गलत है, ये पॉलिसी गलत है, ये है, ये अपना बेड़ा गर्क किया, ये किया। जो अच्छा भी करता था मैंने कभी नहीं बताया कि आपने अच्छा किया, शायद मेरी गलती थी, वरना राहुल गांधी मुझे पहले से ही कहते थे कि ये बीजेपी वाले हैं।
लेकिन जब मेरा पार्लियामेंट से रिटायरमेंट हो गया, मेरी अवधि खत्म होगी, क्योंकि जम्मू कश्मीर में वो भी मोदी जी की वजह से, वरना मैं अभी पार्लियामेंट में होता, तो उन्होंने मेरा नुकसान भी किया, क्योंकि मैं जम्मू कश्मीर से चुन के आता था, वहाँ की विधानसभा राज्यसभा भेज दी, तो वो विधानसभा उन्होंने भंग की है चार पाँच साल से, पाँच छः साल से, वहाँ गवर्नर रूल है, तो विधानसभा ही नहीं थी, तो मुझे कौन चुनता। तो ये ये तो ये तो ये नाराजगी मेरी थी, और उस गवर्नर रूल को हटा के विधानसभा करने की भी मेरी बड़ी कोशिश थी ताकि हम पार्लियामेंट में आए।
यही आपकी बेवफाई का सबूत है।
तो मेरा गुस्सा तो बराबर उन पर जारी था, उनका गुस्सा भी स्वाभाविक होना चाहिए था कि मैं सात साल उनका विरोध किया। लेकिन जब उन्होंने भाषण किया, अलविदाई भाषण, तो मेरा दृष्टिकोण बदल गया कि ये आदमी क्रूर हो सकता, इसकी और हमारी विचारधारा मिलती नहीं है, शायद इनकी विचारधारा से देश में नुकसान हो रहा। लेकिन जब उन्होंने भाषण शुरू किया तो मुझे मोदी जी का दूसरा चेहरा भी नजर आया, एक स्टेट्समैन का। प्राइम मिनिस्टर कई चीजें गलती करता है, ये नहीं मैं कहूंगा, मैंने अपने बुक में भी लिखी है क्या क्या गलती है उनमें, लेकिन ये कहना कि मेहनत नहीं करता है, वो कहना बेवकूफ़ी होगा। It's a very hard work. लेकिन जिस तरह से वो रोए और एक ऐसे दृश्य को दोबारा मेरे सामने लाया जिसमें वो भी रोए और मैं भी रोया। उसने क्यों रोया? असली ये मेरी जुदाई थी नहीं थी, या कोई बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड का मामला नहीं था, एक इंसानियत पर रोए। क्योंकि जब मैं मुख्यमंत्री था तो गुजरात की एक बस गुजराती पैसेंजर लेकर टूरिस्ट बस कश्मीर आई थी, और सुबह सुबह ही मुझे सीआईडी ने बताया ये गुजरात की पैसेंजर की बस थी और उस पर हमला हो गया ग्रेनेड से और कुछ लोग मर गए और कुछ लोग जख्मी हैं। तो मेरे पास जो कपड़े उस वक्त में तैयार, नाश्ता मैंने किया था, सीधे पहुंच गया, साइड पे पहुंचा। मैंने लाशें देखी, मैंने टुकड़े देखे, मैंने बच्चे रोते। अब सब जब जाओगे तो चीफ मिनिस्टर आए, चीफ मिनिस्टर आए, तो वो बच्चे मेरे टांगों में, हमारा बाप मर गया, हमारी माँ मर गई, उनकी फैमिली मेम्बर। तो मुझे, मैं बेबाहर रोया जोर से चिल्लाते चिल्लाते। इसी बीच मोदी जी गुजरात चीफ मिनिस्टर थे, उनका फोन आया। तो शाम को जब मैं अलविदा करना एयरपोर्ट पे गया, सी ऑफ करने गया इन डेड बॉडीज को, तो जहाज में फिर पकड़ लिया इन लोगों ने, गाली नहीं दी थी, पकड़े और रोए मेरे टांगे पकड़ पकड़ कर, औरतें भी और बच्चे भी। मैं फिर रोया, फिर मैं सीएम का फोन आया तो मैंने रोते रोते ही उनसे बात की। तो वो जो यहाँ नेशनल लेवल पे थोड़ा आया, लेकिन गुजरात में उसको बहुत लोगों ने दिखाया हमें रोते रोते,
क्योंकि वो मरने वाले गुजरात के लोग थे।
गुजरात के थे। और वो तो प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि लोग गुजरात के थे और चीफ मिनिस्टर रो रहा जैसे इनके परिवार का कोई आदमी मर रहा, तो इसलिए मैं सल्यूट करता हूं। तो वो चोक हो गए। और फिर मैंने प्राइम मिनिस्टर के बाद मैं बोला, मैं सबसे लास्ट में बोला, जब बहुत सभी लीडर बोले, सभी नेता, तो मैं भी उसी दृश्य को बयान कर रहा था, तो मैं खुद चोक हो गया। तो उस एक वाका को बयान करने पर प्राइम मिनिस्टर भी रोए, मैं भी रोया। और मुझे अफसोस है कि उस चीज को ये पॉलिटिकल करते हैं। इन्होंने तो पूछा भी नहीं एक दफा, आप चीफ मिनिस्टर हो तो कौन मरा गुजरात का, कैसे मरा, आज तक नहीं पूछा।
ये तो उसका मतलब ये निकाल रहे हैं कि इनकी वफादारी मोदी जी से है। राहुल गांधी को लोकसभा की मेंबरशिप गई, दो दिन के अंदर उनसे मकान खाली करवा लिया। आज़ाद साहब दो साल से एमपी नहीं है, वो अपने मकान में रह रहे हैं।
यूक्रेन जाएं जरा चार साल बैठें उन बंदूकों के बीच में, जैसे हम पंजाब गए थे या कश्मीर में गए थे, और उनकी जानें बचाएं, उधर से आके मोदी अपना बंगला खाली करके उनको दे देगा। प्राइम मिनिस्टर हाउस में बैठो करशा। हम इन इतनी ये सोलह दफ़ा मिलिटेंटों के अटैक से एज चीफ मिनिस्टर बचे हैं, पच्चीस छब्बीस दफ़ा एज जनरल सेक्रेटरी पंजाब में बचे हैं, चालीस दफ़ा बचे हैं, तो उसको कौन प्राइम मिनिस्टर मकान नहीं देगा? और मैं मकान का किराया देता हूँ, मकान का भी, बिजली का भी, पानी का, मुफ्त नहीं रखता हूँ।
नहीं नहीं, देखिए आप पर जितना खतरा है उसको मैं जानता हूँ, उसके हिसाब से आपको मकान देना गलत नहीं है। वो कह रहे हैं कि इनसे क्यों खाली करवाया, इन पर भी खतरा है, इनकी भी।
अब इनसे खाली, अब जैसा करोगे वैसा भरोगे। अब चौबीस घंटे गालियां दोगे तो वो भी तो जरा खुजली करेंगे।
Congress छोड़ने वाले आप अकेले नहीं हैं।
हिमंता बिस्वा शर्मा, उन्होंने छोड़ा, उनका फायदा हुआ, वो मुख्यमंत्री बन गए,
मिस्टर सिंधिया कैबिनेट मिनिस्टर बने, बहुत सारे एक दर्जन दो दर्जन के करीब लोग गए।
कैबिनेट मिनिस्टर बने हैं। और ये तो वो लोग थे, सिंधिया जी का खास तौर पर हम इनको देखते थे पार्लियामेंट में साफ दिखता था, वही सबसे ज़्यादा हंसी मजाक करते थे राहुल गांधी से, हर वक्त उनसे बातें करते रहते थे।
हाँ, दूसरे हमारे यूपी के एक्स यूनियन मिनिस्टर, वो भी इनके क्लोज थे ना, जितिन प्रसाद भी क्लोज थे, वो बीजेपी के मंत्री हैं।
जितिन प्रसाद,
दूसरी सुष्मिता थी, उसको भी एमपी बनाया था, वो भी इनकी हम उम्र है, इनकी छोटी उम्र, महिला कांग्रेस की नेशनल प्रेसिडेंट, वो चली गई टीएमसी में एमपी बन गई। तो इनके तो सब यूथ वाले ही छोड़ के जा रहे
तो क्यों क्यों जा रहे हैं?
इनके स्वभाव से।
हिमंता की कहानी तो हमने सुनी है, वो मिलने गए थे और उन्होंने कहा कि राहुल गांधी कुत्ते को बिस्किट खिलाते रहे, मुझसे बात नहीं की।
उस हेमंता की तो कहानी मैंने इसमें लिखी है, क्योंकि मिसेस गांधी ने मेरे को ही भेजा था यहाँ कि देखो बहुमत हेमंता का है, या तब मैं लीडर पोस्ट था, श्रीनगर से मुझे बुलाया कि यहाँ विवाद हो रहा है, उसने वोट ऑफ हेमंता ने सीएम के खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस दिया, तो आप करो इसका इलेक्शन करो। तो मैंने ही अपने घर में, दिल्ली के घर में हेमंता को बुलाया, उसके साथ पैंतालीस एमएलए थे, सीएम को बुलाया, उसके साथ सात एमएलए थे। और मिसेस गांधी ने कहा कि जाओ, इसकी जिसके पास पैंतालीस उसको चुनो लीडर। मैं जा रहा था सुबह, शाम को राहुल गांधी का फोन आया कि आप नहीं जा रहे हैं, सुबह मुझे मिलिए। सुबह मिलने गया तो सीएम उनके पास बैठा था, तो कहा नहीं यही चलेगा। तो मैंने कहा हेमंता के पास मेजोरिटी, इनके पास सात है, उनके पास पैंतालीस है, वो भाग जाएगा। कहा भागने दो, मैं नॉर्थ ईस्ट का वो इंचार्ज है, तो फिर क्या हुआ, तो भागना है तो भाग गया। तो आज क्यों रो रहे हैं? उसने पूरे आठ स्टेट ली नॉर्थ ईस्ट की जिनका वो इंचार्ज था, तो फिर भी कहते हैं कि कांग्रेस का भला काम कर रहे हैं। कांग्रेस से भला काम कर रहे हैं कि मोदी साहब का काम कर रहे हैं?
कैप्टन अमरिंदर सिंह के साथ क्या हुआ? वो तो मुख्यमंत्री थे,
वो भी है, वो भी इसमें लिखा है, और वो भी वर्किंग कमेटी में उठाया मैं। अब पूरी वर्किंग कमेटी की बताऊंगा नहीं, थोड़ा बताऊंगा। जब वर्किंग थो सच नहीं, मैं तो सच के, मैं तो गांधीवादी हूं उस मामले में, सच के मामले में।
थोड़ा ही बता दीजिए, लेकिन सच बता दीजिए हमको।
मैंने वर्किंग कमेटी उसके बाद बेड़ा गर्क होने के बाद बुला, जब बुलाई तो मैंने बताया सबसे पहले यह उस मुजरिम को पेश करो जिसने ये पंजाब डुबो दिया। चार महीने पहले इलेक्शन से कौन बेवकूफ आदमी चीफ मिनिस्टर को चेंज करता है? मैं हमें तो छठी क्लास में गांव में पढ़ाया था, मिड स्ट्रीम घोड़े नहीं बदलते, मिड स्ट्रीम घोड़े बदले गए तो बह जाओगे।
वो एक घोड़ा बड़ा अच्छा आ गया था ना, नवजोत सिंह सिद्धू।
हाँ, ये वाकई है, इतना बड़ा घोड़ा मैंने देखा नहीं जो पैसेंजर को लेके खुद ही डूब जाए। <laughs> मैंने आज तक हिंदुस्तान के 138 साल के न पढ़ा है और 50 साल से देखा कि Congress प्रेसिडेंट नवजोत सिद्धू इलेक्शन में, इलेक्शन तकरीरों में कहता है ये जो चीफ मिनिस्टर झूठ बोल रहा है या आपसे प्रॉमिस जो कर रहा है गलत कर रहा है, क्योंकि जिसने जीत के ही नहीं आना, ये चोर है। इतना ही नहीं, उनकी बेटी भी इलेक्शन कैंपेन कर रही है पार्टी की कि हमारा चीफ मिनिस्टर चोर है। तो कौन गधा वोट देगा उस पार्टी को जिसका जिसका पार्टी प्रेसिडेंट वो और उसकी बेटी प्रचार करे कि हमारा चीफ मिनिस्टर चोर है, हमारी पार्टी का चीफ मिनिस्टर चोर है, तो वोट क्यों लोग देते? तो जिसको सिलेक्शन करने वाला ऐसे प्रेसिडेंट आदमी का, वो बीजेपी की मदद कर रहा है कि मैं कर रहा हूं, वो मोदी जी की मदद कर रहे हैं, मैं कर रहा हूं।
अब सुना है कि राजस्थान में बगावत होने वाले सचिन पायलट काफ़ी वक्त से उबल रहे हैं।
अब देखें, मैं तो चाहता हूं Congress जिंदा रहे, लेकिन कैप्टन खुद ही चाहता है शिप डूब जाए, तो मैं कैसे बचाऊं? कैप्टन चाहता है कि जल्दी और जहां ज्यादा टर्बुलेंट है उसमें ले जाओ, यहां डूब नहीं रहा कम वक्त, अभी आधा 90% डूबा है, लेकिन थोड़ा सा इसमें कुछ नजर आ रहा है, उधर टर्बुलेंट पानी में ले जाओ, जल्दी डूब जाए।
वो एक शायर ने कहा, एक शायर ने कहा ना कि मेरी किश्ती वहाँ डूबी जहाँ पानी कम था।
तो भी तो पानी था, ये तो रेत में डूब रहा है। <laughs>
वो आज़ाद साहब वो कहते हैं कि वो नफ़रत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलने निकले हैं, तो कभी आप भी जाएंगे उस दुकान के ऊपर?
नहीं, हमारी आदत शुरू से बचपन से खुद कमाने की है, दूसरों को खिलाने की, कमा के। हम किसी का हराम का नहीं खाते, किसी का भीख मांग के नहीं, नहीं खाते। वो भीख मांग के खाते हैं, तारीफ करो, जूता पॉलिश करो और दे दो पोजीशन, और हमारा विरोध करो, मोदी का विरोध करो, हमारे विरोध और मोदी से विरोध में पावर में आ जाता है, तो God bless them, I wish them well.
यहाँ ब्रेक ले लेते हैं और ब्रेक के बाद आपकी अदालत में इल्ज़ाम और सवालात का सोनिया जी से आपकी रिलेशनशिप थी, उसको देख करके मुझे मजरूह सुल्तानपुरी की वो लाइनें याद आ रही हैं, रहते थे कभी जिनके दिल में हम जान से प्यारों की तरह, बैठे हैं उन्हीं के कूचे में आज गुनहगारों की तरह।
प्रदर्शनकारी जो है वो लगातार पत्थरों की बरसात कर रहे हैं।
10-12 घंटे के अंदर अंदर तीन आतंकवादी हमले हो चुके हैं।
जहां पर इस समय फायर कंटिन्यूस किया जा रहा है और वहां से भी काउंटर फायर आ रहा है।
छह घंटे से ज्यादा का समय बीत चुका है और मुठभेड़ अभी भी जारी है। आप देख सकते
19 सालों से सच की बेबाक आवाज, इंडिया टीवी आपकी आवाज। खबर जो सच दिखाए, जो निष्पक्ष हो, बिना किसी एजेंडा के हो, कोई बहस या शोर न हो, बस खबर। आज की बात रजत शर्मा के साथ, शोर कम, खबर ज्यादा। न पक्ष न विपक्ष, सिर्फ निष्पक्ष। बेबाक सवालों और संवादों का मुकाबला शाम पांच बजे सिर्फ इंडिया टीवी पर। कभी तीखे सवाल,
आपने सनातन धर्म के नाम पर धमकियां देने की दुकान खोली। जो भी मोदी सरकार का विरोध करता है उसके घर सीबीआई भेज देते हैं, ईडी भेज देते हैं।
कभी बेबाक अंदाज,
कांग्रेस की सरकार थी तब आपकी पार्टी के लोग भी तो मजाक उड़ा रहे थे।
कभी मुस्कुराहट के साथ।
आप कहते हैं कि सबसे सोना मुंडा मैं हूं, पूरी करोड़ की तेरे लिए मैंने पहले वाली छोड़ दी।
कभी दिल की बात।
शादी के बाद जो पहली मुलाकात हुई थी उसमें आप कुछ बोले ही नहीं।
तो कभी अनसुने राज।
करण अर्जुन के सेट पे आपने शाहरुख खान को गोली मार दी।
वो एक किस्सा था, लेकिन ये आपको किसने बताया?
अलग अंदाज के साथ हर दिल पर राज। Aap Ki Adalat.
Welcome back. Aap Ki Adalat में आज हमारे मेहमान हैं हिंदुस्तान के सबसे सीनियर मोस्ट नेताओं में से एक Ghulam Nabi Azad. Aap Ki Adalat में अगला इल्जाम।
Aap Ki Adalat में सीनियर लीडर ग़ुलाम नबी आज़ाद पर इल्जाम है कि ये एहसान फरामोश हैं।
आज़ाद साहब, Congress के लोग आज कह रहे हैं कि 50 साल में Congress ने आप लोग को क्या नहीं दिया। यूथ Congress का प्रेसिडेंट बनाया, रिकॉर्ड टाइम जनरल सेक्रेटरी बनाया, पार्लियामेंट्री बोर्ड में आप रहे। जब जब Congress की सरकारें आई, चार चार प्रधानमंत्रियों ने आपको मिनिस्टर बनाया और आपने छोड़ दिया, पीठ में छुरा घोंप दिया।
राजनीति में एक चीज कहते हैं, you have to earn. तो Ghulam Nabi Azad ने हल जोता है, बीज डाला है, गर्मी में भी, सर्दी में भी, बर्फ में भी, जून के महीने में, जनवरी के महीने में, और खेती की। Ghulam Nabi Azad ने दो रोटी खाई, दिल्ली में बैठे होने ने दस रोटी खाई, जो खेत में गए भी नहीं। तो Ghulam Nabi Azad की उस खेती से जिनको ज्यादा फायदा हुआ उनका तो बताते नहीं। तो ये Rahul Gandhi जी करके देखेंगे ना, सब स्टेटें आएंगी, मोदी जी कहीं दिखाई नहीं देंगे। अब सोनिया अब सोनिया जी, जब मैं आठ स्टेटों में से सात स्टेटें जिता के नहीं आएंगे तो किसको मंत्री बनाएंगे? वहां ऐसे भी मंत्री हैं जिन्होंने स्टेट ही आज तक देखी नहीं है। और मैं खुद ही बड़ा सिंपल पोर्टफोलियो लेता था जिसमें कोई पैसे का लेन देन नहीं हो।
सोनिया जी से आपकी रिलेशनशिप थी, उसको देख करके मुझे मजरूह सुल्तानपुरी की वो लाइनें याद आ रही हैं, रहते थे कभी जिनके दिल में हम जान से प्यारों की तरह, बैठे हैं उन्हीं के कूचे में आज गुनहगारों की तरह।
देखिए, हमारे जो आदर है, रिस्पेक्ट है, मेरे ख्याल में उनको भी होगा, उनको भी पछतावा होगा, हमें भी पछतावा है। लेकिन जो लोग जिम्मेदार हैं, इसमें खाली Rahul Gandhi जिम्मेदार नहीं है, इसमें और भी जिम्मेदार हैं। हमने उनका उल्लेख किया कि कौन डुबाने आए हैं, तो हम ही को कहा कि आप गलत बोल रहे हैं, वो ठीक है। तो डुबाने के लिए जो गए हैं वहां, वो डूब रहे हैं, तुम डूब जाओ।
तो इतना सब हो रहा था, सोनिया जी ने इंटरव्यू नहीं किया, आपने उनसे बात नहीं की?
नहीं, वो कहते हैं हाँ, वो मानते थे हाँ डुबाने वाले हमें मालूम है, लेकिन फिर भी उन्हीं पे भरोसा करते थे। हमारे सामने उसके खिलाफ बोलते थे उन डुबोने वालों के, ये डुबो देंगे, लेकिन भरोसा चलाते थे, फिर भी किश्ती उन्हीं से। तो जब डूबना ही चाहोगे आप, तो हम कैसे आपकी नैया पार कर सकते हैं।
सर, हमने सुना है बागबानी आपका पहला प्यार है और आप उसमें काफ़ी समय बिताते हैं।
मेरा गार्डन में, दिल्ली के ही गार्डन में तकरीबन तीस पैंतीस किस्म के फूल होते हैं और हेड गार्डनर मैं खुद हूँ। कोविड में भी मैं नंबर वन था, कोई कंपटीटर ही नहीं था। अब कई सालों से मैं कंपटीशन नहीं करता हूँ कि बेचारा कोई दूसरा भी जीत जाए, वरना हम ही जीतते जाएं। तो that is
आप अपने शौक पूरा करने के लिए बहुत टाइम लगाते हैं, आठ आठ घंटे खुरपियाँ चलाते हैं गार्डन में, तो राहुल जी विदेश जाने का शौक पूरा करते हैं, उससे क्यों लोगों को प्रॉब्लम होती है?
नहीं नहीं नहीं, देखो बहुत बहुत अच्छी बात आपने कही। मैं तो कहता हूं कि वो अपने शौक जिंदगी के जितने हैं, और भी शौक है, अच्छे इंसान, हर इंसान को जिसको शौक नहीं है बेकार आदमी है, वो शौक करो, इसको क्यों डुबा रहे हो जिसका शौक नहीं है? जिस चीज का शौक नहीं है।
ये तो उनका एक मिशन है, मोदी जी से लड़ाई लड़नी है। जो आपको कहते हैं सात साल एलओपी थे, ठीक से नहीं लड़े, सारी लड़ाई उनको लड़नी पड़ती थी।
ऐसी लड़ाई क्यों कर लड़ रहे हैं कि जिससे मोदी साहब बीजेपी वाले सुबह से शाम तक आरती उतारे इनका कि ये रहे।
ये बात आपने ठीक पकड़ी है।
अब इतने ही कहूंगे तो फिर तो कहेंगे ये आरएसएस है, अभी तक कहते हैं।
आपको इस चीज़ से भी प्रॉब्लम है कि जो नए ज़माने की कैंपेन है, जिसमें फेसबुक है, जिसमें ट्विटर है, सोशल मीडिया है, उस पर क्यों इतना ज़्यादा ध्यान दिया जाता है?
हाँ, ये आज से मेरा सोच नहीं है, सतासी अठासी की बात है जब मैं जनरल सेक्रेटरी था पार्टी का। मैं सैम पित्रोदा को तब नहीं जानता था, वो साइंस और टेक्नोलॉजी में अमेरिका में काम करते हैं, अच्छा काम करते हैं। राजीव गांधी ने अपने प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में बोला, मैं गया तो कहा ये सैम पित्रोदा हैं, अमेरिका में काम करते हैं, तो एक नई चीज़ तुम्हें दिखाऊं। मैं दिखाओ कंप्यूटर, मैंने कंप्यूटर नहीं देखा था, किसी ने नहीं देखा था हिंदुस्तान में। मेरे कुलीग्स में भी maybe I was the first person to see the computer. तो कहा ये कंप्यूटर है, तो मैं इसका क्या काम है? तो कहा इसमें सब नाम है, तुम पूरे कांग्रेसियों को ब्लॉक, तुम ये जो घूमते हो पंजाब गांव गांव जाते हो, उधर गांव गांव जाते हैं, कोई गांव की जाने की, राजीव गांधी ने कहा तुम यहाँ कंप्यूटर से ही उनको ये सब कर दो। तो मैंने कहा धन्यवाद। तो मैंने उनको सैम पित्रोदा को, बेचारा अमेरिका जाइए, हमारे प्राइम मिनिस्टर को खराब मत करिए, हैं अच्छा भला प्राइम मिनिस्टर है, ये तमाशे दिखा के इसको खराब करो। ये हिंदुस्तान है, ये अमेरिका नहीं है कि जहां अमेरिकन प्रेसिडेंट इलेक्शन लड़े टेलीविजन पर। यहाँ गांव गांव जाना पड़ता है, घर घर जाना पड़ता है, चाय पीना पड़ता है, खाट पे बैठता है, पैदल कुछ नहीं नहीं, वही जमाना है।
अब ज़माना बदल गया आज़ाद साहब, आप पुराने ज़माने के आदमी हैं।
मोदी जी पुराने जमाने के आदमी हैं, हुकूमत कर रहे हैं, ये नए जमाने के आदमी हैं, चालीस सीटें लेते हैं। सिर्फ सिर्फ आपको ये समझना है कि आप अमेरिकन सिटीजन है या हिंदुस्तानी सिटीजन है। हिंदुस्तानी सिटीजन है तो हिंदुस्तान के हिसाब से जाओ।
जनता से जरूर सवाल पूछना चाहते हैं।
राहुल जी और प्रियंका जी को आपने बचपन से देखा है, तो दोनों में से आपके हिसाब से कौन सा नेचुरल लीडर है?
मेरा काम नहीं है, मैंने तो बच्चों की तरह उनको देखा है
जी।
और प्रियंका को तो मैं बेटी की तरफ मानता हूं और बेटी कहता हूं, इसलिए मैंने कभी उनके खिलाफ एक शब्द भी नहीं कहा।
हाँ जी। जी।
और राहुल गांधी के खिलाफ मैं नहीं हूं, राजीव गांधी जी का बेटा है, ठीक है, हम चाहते हैं स्वस्थ रहे, आगे बढ़े। मुझे सिर्फ उनसे एक ही रोष है, जिस चीज में तुम्हारा इंटरेस्ट नहीं है उस चीज को क्यों पकड़ के रखो। राजनीति इंदिरा गांधी 24/7 थे, राजीव गांधी 24/7 थे, नेहरू 24/7 थे, लेकिन ये तो 24 मिनट भी नहीं है। और मोदी जी 26/7 है, दो घंटे वो कहीं और से। तो एक सुपरसोनिक गिरा दो, मैं खुश हूंगा। मैं बीजेपी आइडियोलॉजी का नहीं है, लेकिन वो तो एफ सिक्सटीन है और अब आप रिक्शा भी नहीं हो। तो जो आपके बस का नहीं है उसको छोड़ दो, किसी जिसके बस का है उसको दे दो। लेकिन चलाना भी खुद ही है और हिम्मत भी नहीं है। ये लालच जो होती बुरी बला। तो राहुल जी से मेरी निवेदन है, भगवान उनको लंबी आयु दे दे, सेहत दे दे, लेकिन ये आपके बस का नहीं है। मैं इतने साल मिनिस्टर रहा, इंदिरा गांधी से लेकर, मुझे मैंने कहा भाई ये फाइनेंस वाइनेंस मेरे कॉमर्स मेरे बस का नहीं, मुझे नहीं देना। मुझे सोशल सेक्टर में हेल्थ है, एजुकेशन है, बाकी चीजें मैंने पोर्ट। तो आदमी को इतना ट्रुथफुल तो होना चाहिए।
तो आपने कभी उनसे कहा नहीं तुमसे ना हो पाएगा, छोड़ो?
जो जो उनको कहे तुमसे हो नहीं पाएगा, वो तुम प्रो मोदी हो इसलिए कह रहे हो मुझको। उनका सिर्फ शब्द है ये गलत कर रहे हो, अच्छा तुम प्रो मोदी हो, इसलिए मीडिया क्वेश्चन पूछेगा तुम प्रो मोदी हो। अरे मीडिया का काम, मुझे मिले चार पांच मीडिया वाले कि हमने सवाल पूछा, हाँ तुम मोदी के भेजे हुए। अरे आप इतने सवाल पूछते, मीडिया का काम तो है ही ऑकवर्ड सवाल, तो वो आपसे प्यार थोड़ी करेगा। मीडिया वाले का पेपर या टेलीविजन तब चलेगा जब आपको ऑकवर्ड पहुंचेगा, सवाल पूछेगा। और लीडर का काम है ऑकवर्ड निकलना, वो आपको परोस के देगा कि अब मैं ये सवाल पूछूंगा, ये जवाब दूंगा, वो नहीं चलेगा। एक दो दफा चला वो, अब रोज रोज तो नहीं चलेगा। रोज रोज तो अपने विवेक से, अपनी बुद्धि से जवाब देना पड़ेगा ना। वो मीडिया को भी चाहते हैं कि उनकी चॉइस का, और किसी ने इनकन्वीनियंट सवाल पूछा तो मोदी का हो, मोदी को हो। तो मोदी जी ये जैसे नहीं हुए भगवान हुए। अरे मोदी जी अपना काम कर रहे हैं, वो नहीं तुम्हें छेड़ते हैं। अब जब आप
नहीं, अब ये बात नहीं, मोदी जी भी खूब छेड़ते हैं इन्हें।
सवाल है, सवाल है ये 24 घंटे वो एक टक मारते हैं ना, तो
एक ब्रेक के रुकेंगे और ब्रेक के बाद आपकी अदालत में गुलाम नबी आज़ाद पर सवालात और इल्ज़ामात का एक वक्त। लेकिन प्रियंका गांधी को एक्टिव पॉलिटिक्स में आने में इतनी देर क्यों लगी?
एक तरफ तरना फैमिली का ही फैसला था कि बेटी को नहीं लाना है, सिर्फ बेटे को ही लाना है।
कैमरा ऑन कर, कैमरा ऑन कर, कैमरा ऑन कर। हमारी इंडिया टीवी की गाड़ी थी जिस पर हमला हुआ है।
फायरिंग दोबारा यहाँ पर शुरू हो गई है।
ये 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 देखिए पत्थर लगातार आ रहे हैं।
19 सालों से सच की बेबाक आवाज, इंडिया टीवी, आपकी आवाज। क्या बनेंगे संयोग, क्या होंगे प्रयोग? 24 की पिच है तैयार। क्या विपक्ष लेगा आकार या मोदी ही हैं स्वीकार? कहानी कुर्सी की, सोमवार से शुक्रवार दोपहर एक बजे सिर्फ इंडिया टीवी पर।
मैं वर्षा, मैं सुन नहीं सकती, बोल नहीं सकती, पर इस मंच का हर पल मैं एंजॉय करती हूँ, हर सवाल और हर जवाब को समझ सकती हूँ। Aap Ki Adalat आपके और मेरे लिए, Aap Ki Adalat दिल से।
तो आइए शुरू करते हैं आज का मुकदमा Aap Ki Adalat.
अब खास लोगों के लिए Aap Ki Adalat की स्पेशल स्ट्रीमिंग इंडिया टीवी के यूट्यूब चैनल पर।
रोमांच और रफ्तार, नॉलेज लगातार, टेक्नोलॉजी जो मददगार, हर पल बदलती टेक्नोलॉजी की दुनिया में हम रखेंगे आपको अपडेट। टेक व्हील्स देखने के लिए लॉग ऑन करें।
Welcome back. Aap Ki Adalat में आज हम मुकदमा चला रहे हैं हिंदुस्तान के सबसे अनुभवी नेताओं में से एक Ghulam Nabi Azad पर। Aap Ki Adalat में अगला इल्जाम।
Aap Ki Adalat में सीनियर लीडर Ghulam Nabi Azad पर इल्जाम है कि इनकी बातों में विरोधाभास है।
आज़ाद साहब, आपकी किताब मैंने देखी, जैसे आप कहते हैं ना कि जो लोग हैं वो उतनी मेहनत नहीं करते, राहुल जी उतनी मेहनत नहीं करते, वो गांव में नहीं जाते, अगर वो करते तो शायद बेहतर होता। लेकिन आप ही तो नेहरू गांधी परिवार के लोगों को घर घर से बुला बुला के इलेक्शन लड़वाते थे। आपने अपनी किताब में जिक्र किया है 1999 में मई में सोनिया गांधी Congress के अध्यक्ष नहीं बनना चाहती थी, छः महीने इंतजार करना चाहती थी, आपने ही परसुएट करके बनाया।
हर परिस्थिति में किसी न किसी का उपयोग होता है और हर आदमी का हर सभी तक उपयोग नहीं रहता। जैसे हकीकत है कि सबसे पहले सोनिया गांधी को, लाइक सबसे पहले मैं ही राहुल गा-, राजीव गांधी और इंदिरा गांधी के बारे में ही हमारी चर्चा हुई थी उनको राजनीति में लाने की। ये कोइंसिडेंस है कि उनकी मिसेज को लाने का भी हमारे वक्त में ही शुरू हुआ, क्योंकि केसरी जी के वक्त में जब अट्ठानवे का इलेक्शन हुआ तो मैंने इनको कहा कि भाई कंपेन के लिए, अब केसरी जी तो बेचारे कंपेन वाले थे नहीं,
मैं सुना आपने कैंपेन करनी नहीं दिया उन्हें,
नहीं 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 ऐसा नहीं, और मैं ना, वो चेयरमैन थे कंपेन कमेटी के, मैं कन्वीनर था और chairman by virtue of president थे, लेकिन बेचारे साधारण, वो स्पीकर भी अच्छे नहीं थे और कहीं ज़्यादा जाते नहीं थे, ओल्ड थे।
और उसी इलेक्शन से सोनिया जी को प्रोजेक्ट किया।
तो मैंने उनसे कहा भाई अगर सोनिया जी से प्रचार कराएं तो क्या बुरी बात है। तो कहा मैं तो उतना अच्छी तरह से नहीं जानते हो, तुम जानते हो अच्छी तरह से, मनवाओ। मैं गया, एक दो दिन में मनवाया और उनने प्रचार किया। उसको डिटेल के लिए बुक पढ़ना पड़ेगी। कुछ महीने के बाद हम हार गए, अठानवे का इलेक्शन बुरी तरह हार गए। हमने सोचा कि भाई अब लीडर, उसका कारण भी था, हमारे बहुत सारे लीडर अध्यक्ष बनना चाहते थे, तो हमने सोचा ये अब सक्सेशन के लिए मुगलों की तरह जंग हो जाएगी, तो नए के लिए इस जंग को रोकने के लिए कहा कि भाई सोनिया गांधी को लाओ। तो जो उनको दो मनाने गए थे उन्होंने कहा जी ये मान नहीं रही। तो मैं क्यों नहीं मान रही? कहा ये कहती छः महीने का टाइम दे दो। तो मैंने कहा अच्छा मैं अभी निर्णय लेता हूं।
तो मैंने मैडम से पूछा कि आप आना चाहती हैं? कहा नहीं, मुझे छः महीने का दे दो। मैंने कहा मैं एक सवाल पूछूंगा आपसे, उसका जवाब दीजिए, आप राजनीति में आना चाहती हैं कि नहीं आना चाहती? उसने कहा, सोनिया गांधी ने कहा हाँ आना चाहती हूँ, लेकिन छः महीने के बाद। मैंने I am sorry, राजनीति होती है now और नेवर। हमको आज प्रेसिडेंट की जरूरत है, हमारे इस वक्त वैक्यूम है, उस वैक्यूम को फिल करने लिए हमारे यहाँ लड़ाई है, हमने आज तो चुनना है प्रेसिडेंट, हम बगैर प्रेसिडेंट छह महीने तो नहीं रह सकते। तो या आप आज प्रेसिडेंट बनेंगी या कभी भी नहीं बनेगी। तो मिसेस गांधी ने एकदम कहा कि आज चलो बन जाओगी, तो बन गई, तो उसकी एक्सेप्टेबिलिटी हो गई। मैं पछता नहीं रहा।
लेकिन आप ये नहीं बता रहे कि सोनिया जी को बनाने के लिए सीताराम केसरी को कमरे में बंद कर दिया, बाद में उनको घसीट के बाहर निकाला।
नहीं नहीं, वो सब बकवास, ना ना सब ना ना ना, सब बकवास, that is all बकवास, that is nonsense, वो सब बकवास। वो घर चले गए थे, अपने घर चले गए, बात साथ साथ में वर्किंग कमेटी के दो लोग गए थे, को छोड़ दिया।
आपने किताब में जिक्र किया है बेलारी का, जहां से आप ले गए थे सोनिया जी को चुनाव लड़वाने के लिए,
हाँ वो ठीक है, उसका मैंने जिक्र किया, अभी मैंने किया कि उसको मैंने इसलिए कहा था क्योंकि उसने वो वहाँ से लड़ी रही थी रायबरेली से, तो मैंने सोनिया जी को कहा कि आप रायबरेली से तो आपका फैमिली सीट है, कोई क्रेडिट जाए, आप कर्नाटक से साउथ से जीत के आओ तो एक साउथ में कांग्रेस की, मैंने हमेशा जो किया वो कांग्रेस के हित में किया। जब जीत गई तो कांग्रेस के हित में सोनिया गांधी को मैंने कहा कि भाई इंदिरा जी ने भी एक गलती की थी, अब आप गलती नहीं करना कि साउथ से तुम रिजाइन करोगे और यहाँ फिर अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी पकड़ोगे, आप कर्नाटक रखो अपने पास और रायबरेली में प्रियंका को लगाओ, क्योंकि प्रियंका आपकी इलेक्शन इंचार्ज रही है, तो उसको जानकारी है। लेकिन दूसरे तीसरे दिन देखा कि उन्होंने उसको नहीं दिया और किसी को दिया।
उन्हें बेलारी उन्होंने रिजाइन कर दिया था।
हाँ हाँ, बेलारी से तो एक तरफ केरला है, केरला है, एक तरफ कर्नाटक।
लेकिन प्रियंका गांधी को एक्टिव पॉलिटिक्स में आने में इतनी देर क्यों लगी?
अब वो फैमिली का मामला है, वो भी अलग मामला है, मैंने बुक में नहीं लिखा है कि वो फैमिली का ही फैसला था कि बेटी को नहीं लाना है, सिर्फ बेटे को ही लाना है।
लेकिन बाद में आई वो, लेकिन पीछे चलती है।
हाँ, फिर वो ज़रा लगता है किश्ती चल नहीं रही एक से, तो चलो दो चलाएं।
लेकिन प्रियंका की खुद की हमेशा इच्छा थी सियासत में आने की,
हाँ बिल्कुल थी,
और राहुल की नहीं थी।
क्योंकि मैंने एमपी बनने से पहले मुझे कुछ पता नहीं है उनके बारे में, क्योंकि राहुल प्रियंका की इतनी है कि जब राजीव जी और मैं, जब राजीव जी प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट थे, मैं जनरल सेक्रेटरी था, तो कभी-कभी हमारे दो बज जाते थे डिनर के बगैर, तो वो अंदर जाते थे और वहाँ से कुछ जो खाना है बचाता वो टेबल में ले आते थे। तो मैं कहा वहाँ सोए होंगे, तो वो कहता था नहीं लड़की अभी इंतज़ार करती है। तो उसका मतलब है कि तब के ज़माने से वो देखती थी कि इसमें बड़ा मेहनत वाला काम है दो दो बजे तक, तो बच और वो आती जाती थी कभी देखने भी कि ये इतने देर तक काम कर रहे हैं। तो एक एप्टीट्यूड मैंने उसमें देखा था।
अब सुनते हैं कि क्योंकि सोनिया जी का स्वास्थ्य बहुत अच्छा नहीं रहता तो वो रायबरेली नहीं लड़ेंगी और प्रियंका वहाँ से लड़ें।
अब उनके घर का मामला है, उसमें हमें कुछ कहना नहीं।
आप तो घर को जानते हैं अच्छी तरह से।
देखो हम पॉलिटिकल बात कर रहे हैं अभी, हम घर की बात नहीं, घर की बात हम कभी उनकी नहीं करेंगे।
सर, घर के उनके एक और मेंबर हैं रॉबर्ट वाड्रा।
हाँ, मैं उसमें बात नहीं करूँ।
नहीं, उन्होंने ये कहा कि वो राजनीति में आना चाहते हैं।
हाँ, ये तो आ, सब हल्कल।
उन्होंने कहा मैंने पब्लिक लाइफ में इतना काम किया है कि मैं आऊँगा तो बहुत अच्छा परफॉर्म करूँगा।
देखो लाखों लोग राजनीति में हैं, लाखों लोग हमारे इलेक्टेड ही कितने लाखों, हमारे पंचायत राज में तो दस लाख या तीस लाख लोग हैं, दस लाख तो लेडीज ही है, तो लाखों लोग ब्लॉक डिस्ट्रिक्ट एमएलए हजारों लोग हैं, वो भी पॉलिटिक्स में।
नहीं, जब परिवार के लोग आते हैं तो बड़ी जिम्मेदारी संभालते हैं ना, तो वो नहीं लगता आपको कि संभाल सकते हैं कांग्रेस पार्टी को?
अब जो हैं उतने पहले संभाल लें।
आपके हिसाब से कौन हो सकता था जो लीड कर सकता था पार्टी को, आगे ले जा सकता था?
अब ये लड़ाई तो छः सात साल से चल रही है। राहुल गांधी जी को हमने इलेक्ट किया, सोनिया जी चाहती थी, उन्होंने उसको वाइस प्रेसिडेंट बनाया, उसके बाद सबने प्रेसिडेंट बनाया, हमने भी उसके सपोर्टर थे प्रेसिडेंट बनाने में, लेकिन आधे रास्ते से रिजाइन कर दिया। और आधे रास्ते में रिजाइन किस पे किया मैं कहूँ कहूँगा नहीं, वो मुझे अच्छा नहीं लगता कहना।
Rahul गांधी बाहर जाकर हमारे देश की छवि खराब कर रहे हैं, आपको क्या लगता है वो कैसे ये सब संभाल पाएंगे?
देखिए, जब हम जूनियर मिनिस्टर बने थे इकतीस बत्तीस साल की उम्र में, तो हमें यही बताया गया था कि जब विदेश जाओ तो ना अपने देश के बारे में कोई बुरी चीज़ कहना, न देशवासियों के बारे में बुरी कहना, और न सरकार के बारे में कोई बात करना, क्योंकि विदेश में आपके दोस्त देश भी हैं, दुश्मन दोस्त भी हैं, वो फिर आपसे बात निकालना शुरू करेंगे और आपको कोट करेंगे कि ये भाई हिंदुस्तानी आया था, ये ये बोल रहा था हिंदुस्तान के बारे में, वहाँ की सभ्यता के बारे में, वहाँ कल्चर के बारे में, वहाँ के कास्टिज्म के बारे में, वहाँ के कम्युनलिज्म के बारे में। तो ये हमारी अंदरूनी चीज़ें हैं, हमको खुद ठीक करनी है, विदेश को, दुनिया को इसमें नहीं इन्वॉल्व करना है।
जैसे आपकी ट्रेनिंग हुई, आपको किसी ने बताया कि क्या क्या करना है, क्या नहीं करना है, क्या कहना है, क्या नहीं कहना है, विदेश में क्या कहना है, कैसा व्यवहार करना है, तो इनको किसी ने नहीं सिखाया।
जब माइंड सेट बनता है कि मुझे सब कुछ मालूम है पूरी दुनिया के बारे में, तो उसका इलाज क्या है?
ये तो वो कहते हैं कि मोदी जी को कुछ नहीं मालूम, मुझे सब मालूम है और इसलिए मोदी जी मुझसे डरते हैं।
अब ये वो दोनों जाने कौन किससे डरता है।
एक और ब्रेक के रुकेंगे और ब्रेक के बाद आपकी अदालत में Ghulam Nabi Azad पर इल्ज़ामात और सवालात का एक और दौर।
मैंने अपने बुक में लिखा है कि वो जो सुषमा जी ने कहा कि वो अपने बाल साफ करवा के मुंडन करा के पूरे देश में घूमेंगी, तो मेरे ख्याल में उससे फैमिली डर गई।
प्रदर्शनकारी जो है वो लगातार पत्थरों की बरसात कर रहे हैं।
10-12 घंटे के अंदर अंदर तीन आतंकवादी हमले हो चुके हैं।
जहां पर इस समय फायर कंटिन्यूस किया जा रहा है और वहां से भी काउंटर फायर आ रहा है।
छह घंटे से ज्यादा का समय बीत चुका है और मुठभेड़ अभी भी जारी है। आप देख सकते।
19 सालों से सच की बेबाक आवाज, इंडिया टीवी आपकी आवाज। खबर जो सच दिखाए, जो निष्पक्ष हो, बिना किसी एजेंडा के हो, कोई बहस या शोर न हो, बस खबर। आज की बात रजत शर्मा के साथ, शोर कम, खबर ज्यादा। न पक्ष न विपक्ष, सिर्फ निष्पक्ष। बेबाक सवालों और संवादों का मुकाबला शाम पांच बजे सिर्फ इंडिया टीवी पर। कभी तीखे सवाल,
आपने एक सनातन धर्म के नाम पर धमकियां देने की दुकान खोली। जो भी मोदी सरकार का विरोध करता है उसके घर सीबीआई भेज देते हैं, ईडी भेज देते हैं।
कभी बेबाक अंदाज,
Congress की सरकार थी तब आपकी पार्टी के लोग भी तो मजाक उड़ा रहे थे।
कभी मुस्कुराहट के साथ।
आप कहते हैं कि सबसे सोना मुंडा मैं हूं, कुड़ी करोड़ की तेरे लिए मैंने पहले वाली छोड़ दी।
कभी दिल की बात,
शादी के बाद जो पहली मुलाकात हुई थी उसमें आप कुछ बोले ही नहीं।
तो कभी अनसुने राज।
करण अर्जुन के सेट पे आपने शाहरुख खान को गोली मार दी।
वो एक किस्सा था, लेकिन ये आपको किसने बताया?
अलग अंदाज के साथ हर दिल पर राज। Aap Ki Adalat.
Welcome back. Aap Ki Adalat में आज हमारे मेहमान हैं Ghulam Nabi Azad. Aap Ki Adalat में अगला इल्जाम।
Aap Ki Adalat में सीनियर लीडर Ghulam Nabi Azad पर इल्जाम है कि ये लोगों को गुमराह करते हैं।
आज़ाद साहब, अपनी किताब में आपने लिखा है कि एक समय ऐसा था कि आप Congress प्रेसिडेंट बन सकते थे, आप सीनियर थे, अनुभवी थे, बनते बनते रह गए क्योंकि आप मुसलमान थे, माइनॉरिटी से थे।
यानी कहें कि संदर्भ में मैंने हिस्ट्री की बात लिखी कि उस वक्त तकरीबन साठ या पैंसठ साल सैंतालीस से पहले Congress रही, उन साठ पैंसठ सालों में बारह या तेरह माइनॉरिटीज़ के अध्यक्ष रहे हैं राष्ट्रीय Congress के, लेकिन पचहत्तर साल में एक भी नहीं रहा। और जिसको चाहो बना सकते थे।
क्यों नहीं बनाया लेकिन?
हाँ, मैंने तो वही बताया ना, खाली सेकुलरिज्म कहने से कुछ नहीं होता, उस पर एक्ट भी तो करना है।
तो जैसे आप माइनॉरिटी का होने की वजह से बनते बनते रह गए, सोनिया गांधी भी प्रधानमंत्री बनते बनते रह गई, क्या इसलिए वो माइनॉरिटी की थी इसलिए या फॉरेनर थी इसलिए?
नहीं, खैर वो तो माइनॉरिटी ना समझती है अपने आप को और ना कोई समझता हो, क्योंकि मेजॉरिटी से शादी की है, लेकिन उसका माइनॉरिटी मेजॉरिटी से, और उनको माइनॉरिटी लिया भी नहीं किसी ने, मेजॉरिटी ही लिया, और वो मेजॉरिटी का प्रैक्टिस भी करती हैं, हिंदू धर्म को प्रैक्टिस करती है, लेकिन उनका फैमिली का कुछ प्रॉब्लम था कि उसमें विवाद। मैंने अपने बुक में लिखा है कि वो जो सुषमा जी ने कहा कि वो अपने बाल साफ करवा के मुंडन करा के पूरे देश में घूमेंगी, तो मेरे ख्याल में उससे फैमिली डर गई कि भाई एक नया विवाद खड़ा हो जाए, मुश्किल से तो हुकूमत में आए हैं तो बेहतर है।
लेकिन कभी आपकी बात नहीं हुई इस बारे में?
नहीं मालूम है, वो फैमिली की चीज़ें, कई चीज़ें मैंने कहा कि मैं फैमिली पर नहीं आना चाहता हूँ और अच्छी बात नहीं मेरे लिए।
आपने उस समय, देखिए मैं क्यों कह रहा हूँ आपने गुमराह किया, आपने एलडीएफ को, समाजवादी पार्टी को, बीएसपी को, इन सब नेताओं से आप मिले थे, आपने उनसे कह दिया था कि सोनिया जी प्रधानमंत्री बनने वाली हैं।
बैठे की की हाँ, लेकिन हमारी तीन चार ही लोग उस वक्त हम थे, मिसेस गांधी थे, अहमद भाई थे और प्रणब दा थे इस कंसल्टेशन में। तो जब उन्होंने डिसाइड किया तो मैं मीटिंग से उठ के चला गया और शाम को तीसरी मीटिंग में मैं गया नहीं मीटिंग में, तो हमने अपना विरोध, लेकिन उन्होंने कहा हमारी कुछ फैमिली मजबूरियां हैं, वो बताई और मैं चुप बैठ गया। ठीक है।
और डॉक्टर मनमोहन सिंह को क्यों चुना?
शरीफ आदमी थे, पढ़े लिखे थे, विद्वान थे, बहुत अच्छे फाइनेंस मिनिस्टर थे, हम बहुत कुलीग रहे। मनमोहन सिंह जी पाँच साल फाइनेंस मिनिस्टर थे, मैं सिविल एविएशन टूरिज्म मिनिस्टर था, हमारी बहुत अच्छी बनती थी और ईमानदार, बहुत ईमानदार।
आपने कभी नहीं सोचा कि प्रणब मुखर्जी अगर प्राइम मिनिस्टर बनते तो बेहतर देश को चला सकते थे?
वो भी एक, अब इतनी तो चॉइस आपको दे दी जिसको हमने चुन लिया था, तो अपने उनकी कंपेटेबिलिटी तो होनी चाहिए थी, उनको किससे ज़्यादा बन सकती थी। और एक छवि बनी थी Manmohan Singh ji as finance minister कि भाई जो कुछ भी उपलब्धि हुई, चाहे प्राइम मिनिस्टर नरसिम्हा राव था, लेकिन फाइनेंस मिनिस्टर पर लोगों को विश्वास था क्योंकि इकोनॉमिस्ट थे, दुनिया के जाने माने इकोनॉमिस्ट थे।
लेकिन उस समय ये बात बहुत पब्लिसाइज की गई कि मनमोहन सिंह को इसलिए बनाया गया कि वो माइनॉरिटी से आते हैं।
रियल माइनॉरिटी तो सिख है नहीं, रियल माइनॉरिटी तो आपको मालूम है कौन है।
ए के एंटनी जैसे नेता कहते हैं वी नीड हिंदूज, हमें हिंदुओं की ज़रूरत है।
अब वो स्पाइनलेस आदमी है बेचारे,
जैसे कांग्रेस के स्पोक्स पर्सन सुरजेवाला ने कहा कि राहुल गांधी सिर्फ हिंदू नहीं हैं, जनेऊधारी हिंदू हैं,
और फिर भी प्रो मोदी हम हैं, वो नहीं है। <laughs>
लेकिन चुनाव में आजकल हिंदू की ज़रूरत पड़ रही है।
ये चुनाव ही तो सबसे बड़ी मुसीबत है।
हाँ, जनता में से सवाल,
जिस तरह से कांग्रेस चल रही है, क्या 2024 में बीजेपी को चुनौती दे पाएगी? आपको क्या लगता है?
देखिए, मैं कह सकता हूं लेकिन कहूंगा नहीं। कांग्रेस में इतने छोटे लोग आ गए हैं आज कि हर चीज को वो सच्चा सुनना नहीं चाहते
वो आपको मीर जाफर कहते हैं,
हैं। ना मीर जाफर तो ये लोग हैं जो कांग्रेस में बैठकर कांग्रेस को डुबा रहे हैं। हम बैठकर भी बाहर, हम बैठकर भी, हम बाहर अपोजिशन में रहकर भी कहते हैं कि कांग्रेस सरवाइव करनी चाहिए, तो डेमोक्रेसी के हित में है, कांग्रेस वालियों के हित में, कांग्रेस वाले डिजर्व नहीं करते, लेकिन जमहूरियत के हित में है। एक और नेशनल पार्टी होनी चाहिए, दो नेशनल पार्टियां होंगी
लेकिन वो वो तो कह रहे हैं कि जमहूरियत है ही नहीं, लोकतंत्र खत्म हो गया, मोदी जी ने ख़त्म कर दिया, सबका गला घोट दिया।
तो उसके लिए ये उनकी मदद कर रहे हैं।
अगर मोदी जी ने, ये तो मोदी जी की मदद कर रहे हैं 24 घंटे, मोदी जी अगर 24 घंटे सत्ता में रहने के लिए हैं, कांग्रेस लीडरशिप 48 घंटे काम कर रही है उनको सत्ता में रहने के लिए।
तो उनका सवाल रह गया कि 2024 में आपको क्या लगता है क्या होगा?
नहीं नहीं, मैं अगर कहूंगा कि ये हार रहे हैं वो जीते हैं, अगर मैं कहूंगा बीजेपी जीत रहे हैं, कहते बीजेपी वाले हैं। मैं कहूंगा कांग्रेस आगे बढ़ रही, कहेंगे ये कांग्रेस ज्वाइन कर रहे हैं।
नहीं, लेकिन आप जनता को तो बता सकते हैं, चुपचाप बता दीजिए, कोई सुन नहीं रहा है।
अब वो जनता पहले ही, आपको भी मालूम है, आपको भी मालूम है क्या होना है, मुझको भी मालूम है क्या, इनको भी मालूम है क्या होने वाला।
तो एक ब्रेक के रुकते हैं और ब्रेक के बाद सुनेंगे आप की अदालत में आज के जज former union minister Dinesh Trivedi का फैसला।
कैमरा ऑन कर, कैमरा ऑन कर, कैमरा ऑन कर। हमारी इंडिया टीवी की गाड़ी थी जिस पर हमला हुआ है।
फायरिंग दोबारा यहाँ पर शुरू हो गई है।
ये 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 देखिए पत्थर लगातार आ रहे हैं।
19 सालों से सच की बेबाक आवाज, इंडिया टीवी आपकी आवाज। क्या बनेंगे संयोग, क्या होंगे प्रयोग? 24 की पिच है तैयार। क्या विपक्ष लेगा आकार या मोदी ही हैं स्वीकार? कहानी कुर्सी की, सोमवार से शुक्रवार दोपहर एक बजे सिर्फ इंडिया टीवी पर।
मैं वर्षा, मैं सुन नहीं सकती, बोल नहीं सकती, पर इस मंच का हर पल मैं एंजॉय करती हूँ। हर सवाल और हर जवाब को समझ सकती हूँ। आप की अदालत आपके और मेरे लिए, आप की अदालत दिल से।
तो आइए शुरू करते हैं आज का मुकदमा आप की अदालत।
अब खास लोगों के लिए आप की अदालत की स्पेशल स्ट्रीमिंग इंडिया टीवी के यूट्यूब चैनल पर।
रोमांच और रफ्तार, नॉलेज लगातार, टेक्नोलॉजी जो मददगार, हर पल बदलती टेक्नोलॉजी की दुनिया में हम रखेंगे आपको अपडेट। टेक व्हील्स देखने के लिए लॉग ऑन करें।
Welcome back. Aap Ki Adalat में आज हमने मुकदमा चलाया देश के सबसे अनुभवी नेताओं में से एक, सबसे सीनियर Ghulam Nabi Azad पर। हमने उनसे पूछा Congress पार्टी के बारे में, नरेंद्र मोदी के बारे में, राहुल गांधी के बारे में, सोनिया गांधी के बारे में, उनके 50 वर्षों के राजनीति के अलग-अलग तरह के उतार चढ़ाव के बारे में। अब वक्त है आप की अदालत में आज के जज former union minister Dinesh Trivedi के फैसले का।
देखिए, ये आप की अदालत है। आप की अदालत मतलब जनता की अदालत। और ये भी सही है कि खरा सोना वही होता है जो तप के उभर आता है, और जो थोड़ी बहुत तपन Ghulam Nabi Azad की बाकी रह गई थी वो होनहार वकील Rajat Sharma जी ने अपने कठिन से कठिन सवाल पूछकर वो भी आज पूरी कर दी। अब सवाल ये था पहले कि बेवफा, तो वो याद आ गया, जो कहते हैं बेवफा वो जानते नहीं वफा क्या है। मुझे आज भी वो मंजर याद आता है जब मैं भी राज्यसभा में था। एक देश के नेता हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी और दूसरे विपक्ष के नेता Ghulam Nabi Azad जी, भावुकता का सवाल आया तो आज मैं ये भी अदालत को कहना चाहूँगा कि वो मंजर ऐसा था कि हम सब भावुक हो गए थे। एक पर्टिकुलर पार्टी की बात हम नहीं करेंगे, वो भावुक हुए थे कि नहीं पता नहीं, मगर हम सब बहुत भावुक हुए थे क्योंकि भावुकता थी देश के बारे में। तो कहते हैं ना, मिले सुर मेरा तुम्हारा तो सुर बने हमारा, तो दोनों का सुर बना तो हिंदुस्तान का सुर बना। आपने आखिर में कहा कि आप यदि पॉलिटिशियन नहीं होते तो आप माली होते, तो मैं ये कहना चाहता हूं कि आज भी आप माली है और ये हिंदुस्तान एक बड़ा चमन है। इस चमन को आप अच्छी तरह सींचे और हमारी इस अदालत की शुभकामनाएं आपके साथ है और ये चमन हंसे फूले और आगे बढ़े, मजबूत रहे।
इस उम्मीद के साथ, यकीन के साथ कि Ghulam Nabi Azad इसी तरह से जनता की सेवा करते रहेंगे, वो स्वस्थ रहेंगे और देश को आगे बढ़ाने का काम इसी तरह करते रहेंगे। आज का मुकदमा यहीं ख़त्म करते हैं। अगले हफ्ते आपसे मुलाकात होगी एक नई शख्सियत के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।